Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। आज की जॉब आपके लिए रहने वाली है Punjab State Cooperative Bank की तरफ से। Punjab State Cooperative Bank की तरफ से रिक्वायरमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो यहाँ पर कितनी वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, क्या एजुकेशनल क्राइटेरिया रहने वाला है, पूरी जानकारी दी जाएगी आपको इसको वीडियो में। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें ऐसे ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को शुरू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Punjab State Cooperative Bank Limited का ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन कर लिया है, जो कि वेरियस पोस्ट के लिए यहाँ पे निकाला गया है। एंड यहाँ पे कौन कौन सी पोस्ट रहने वाली है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीनियर मैनेजर की, मैनेजर की, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर की, clerk cum data entry operators की, स्टेनो टाइपिस्ट की यहाँ पर वैकेंसी रहने वाली है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग डेट की हम बात करें, स्टार्टिंग डेट हम कब से अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म की, तो ये आप ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल से अप्लाई कर सकते हैं। आज के दिन से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट आपकी रहने वाली है ट्वेंटी ऑफ मई आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। एंड अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आप अप्लाई यहाँ पे कब ए, कैसे कर सकते हैं, तो आप अप्लाई करना पड़ेगा आपको W W W dot Punjab state cooperative bank dot in पर जाके आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन की, तो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन रहने वाली है सीनियर मैनेजर के लिए। तो यहाँ पे सीनियर मैनेजर की पोस्ट के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन आपसे मांगी है, या आपने M M F C M B आपने की है, चार्टर्ड अकाउंटेंट की है, ग्रेजुएट हो आप, ग्रेजुएशन आपने की है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। And candidate have must knowledge of fifty percent sorry pass Punjabi knowledge आपके पास ही होना चाहिए, मैट्रिक लेवल तक आपने यहाँ पे पंजाबी पास की होनी चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं एसेंशियल एक्सपीरियंस की, तो candidate must have been required directly as a scale one officer, probationary officer, management training equivalent should be press minimum five years यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। And minimum five years experience in assistant manager, manager in Punjab State Cooperative Bank in any central cooperative bank in the state of Punjab. तो यहाँ पर फाइव ईयर्स का आपके आपसे जो है वो एक्सपीरियंस मांगा है। अगर आपके पास नाबार्ड का ऑफिसर का यहाँ पे एक्सपीरियंस है, आरबीआई में आपके पास एक्सपीरियंस है, या फिर कोऑपरेटिव बैंक या किसी अदर बैंक में आपके पास एक्सपीरियंस है फाइव ईयर्स का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं मैनेजर की पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट आपसे पोस्ट ग्रेजुएशन मांगी है, M F C M B आपके पास होनी चाहिए, या चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ग्रेजुएट हो आप, या ग्रेजुएट विद आप C A I I B both parts में हो तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। एंड पंजाबी इसमें भी आपको टेंथ पास होनी चाहिए। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर के लिए। तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क के साथ equivalent grade in M C A M S C information technology में आपके पास होनी चाहिए, या आपने फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास बैचलर डिग्री या B tech B tech B S C engineering अगर आपके पास है कंप्यूटर साइंस में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें भी आपसे मैट्रिक लेवल की आपसे जो है वो पंजाबी यहाँ पे मांगी है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात कर, करें तो क्लर्क की पोस्ट के लिए यहाँ पे क्लर्क कम यहाँ पे डाटा एंट्री की जो पोस्ट रहने वाली है वो सात सौ उनतालीस यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की यहाँ पे बात करें तो सात सौ उनतालीस यहाँ पे पोस्ट रहने वाली है। एंड यहाँ पर भी आपसे ग्रेजुएशन मांगी है सेकंड डिवीजन में, एनी स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन की है या पोस्ट ग्रेजुएशन की है एनी स्ट्रीम में तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Diploma certificate minimum six month in computer application का आपके पास होना चाहिए या should a पास आप यहाँ पे मैट्रिक स्टैंडर्ड की आपने यहाँ पे पंजाबी की होनी चाहिए। स्टेनो टाइपिस्ट की बात करें तो यहाँ पे टेन वैकेंसी रहने वाली है। पोस्ट ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए या ग्रेजुएशन आपने की है, डिप्लोमा आपके पास है, सर्टिफिकेट सिक्स मंथ का कंप्यूटर का, तो आप ये अप्लाई कर सकते हैं। Punjabi and English shorthand eighty word per minute यहाँ पे स्पीड आपकी होनी चाहिए एंड ट्रांसक्रिप्शन में आपकी ट्वेंटी वर्ड पर मिनट स्पीड होनी चाहिए। पंजाबी आप पास होना चाहिए टेंथ लेवल तक। तो ये पंजाब के स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी जॉब है एंड अदर स्टेट के स्टूडेंट के लिए इसका उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं रहने वाला है जितना कि पंजाब के स्टूडेंट को उसका मिलेगा। तो यहाँ पर देखते हैं number of post filled with each category, तो यहाँ पे कैटेगरी के हिसाब से आप पोस्ट देख सकते हैं अपनी। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी की हम बात करें तो टोटल वैकेंसी आपकी एट फिफ्टी सिक्स यहाँ पर वैकेंसी रहने वाली है, टोटल फिक्स जो वैकेंसी रहने वाली है एंड कैटेगरी के हिसाब से आप अपनी वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं टर्म एंड कंडीशन की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं टर्म एंड कंडीशन आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो जो आपकी रिफंडेबल फ़ीस रहने वाली है, नॉन रिफंडेबल जो फीस रहने वाली है वो आपकी फोर्टी फोर्टीन हंड्रेड यहाँ पे फ़ीस रहने वाली है एंड एस सी के लिए जो वो आपकी सेवन हंड्रेड फ़ीस रहेगी। तो बाकी ऑल कैटेगरी के लिए आपकी चौदह सौ यहाँ पर फीस रहने वाली है एंड आपकी मिनिमम एज जो यहाँ पे बताई गई है वो एटीन ईयर्स बताई गई है एंड मैक्सिमम एज आपकी थर्टी सेवन ईयर्स यहाँ पे बताई गई है। तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल कैंडिडेट जो भी हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सैलरी रहने वाली है कैटेगरी वाइज पोस्ट की, सीनियर मैनेजर के लिए यहाँ पे पैंतीस चार सौ सैलरी रहने वाली है, मैनेजर के लिए उनतीस दो सौ, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी ऑफिसर के लिए पच्चीस पाँच सौ एंड स्टेनो टाइपिस्ट के लिए इक्कीस सात सौ, clerk cum data entry operator के लिए यहाँ पे उन्नीस नौ सौ यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे सैलरी दी जा रही है, तो आप इसमें एलिजिबल कैंडिडेट जो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस एंड सिलेबस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सिलेबस यहाँ पे रहने वाला है फॉर the post के लिए, तो यहाँ पे सीनियर मैनेजर के लिए जो ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा वो आपका हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे पेपर रहेगा, जिसमें बैंकिंग के फोर्टी मार्क्स का होगा, कंप्यूटर एप्लीकेशन का टेन मार्क्स का होगा, रीजनिंग एबिलिटी टेन मार्क्स की, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टेन मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस ट्वेंटी मार्क्स की एंड इंग्लिश टेन मार्क्स की यहाँ पे रहने वाली है।
तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं detail of the senior manager के लिए ये आपकी रहने वाली है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें जो आपका यहाँ पे सिलेबस रहेगा, तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो सिलेबस यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप टेलीग्राम में जाके वहाँ से इसकी जो है वो पीडीएफ देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें सेकंड पोस्ट के लिए मैनेजर ऑब्जेक्ट मैनेजर के लिए जो पोस्ट आपकी रहने वाली है उसके लिए यहाँ पर क्या सिलेबस रहने वाला है एंड क्या पैटर्न रहेगा आपका। तो कंप्यूटर एप्लीकेशन के टेन क्वेश्चन आएंगे एंड आपका रीजनिंग एबिलिटी के फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा आपका, quantitative aptitude fifty marks, general awareness and banking thirty five marks and Punjabi ten marks की, इंग्लिश टेन मार्क्स की, टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम यहाँ पे रहने वाला है। तो उसके लिए जो यहाँ पे सिलेबस दिया गया है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो तीसरी पोस्ट आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, तो यहाँ पर उसके लिए जो दिया गया है information technology and computer application में 45 मार्क्स का आपको यहाँ पर क्वेश्चन आएंगे एंड रीजनिंग एबिलिटी टेन मार्क्स की, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आपका टेन मार्क्स का, general awareness and banking fifteen marks की, पंजाबी आपकी टेन मार्क्स की एंड इंग्लिश टेन मार्क्स की, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का रहने वाला है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें तो information technology and computer application के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं रीजनिंग एबिलिटी एंड आप यहाँ पर जो भी सिलेबस है यहाँ से अपना सिलेबस देख के एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें clerk cum data entry operator की, तो यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए fifteen marks, reasoning ability fifteen marks, quantitative aptitude fifty marks, general awareness and banking twenty five marks and Punjabi fifteen marks की, फिफ्टीन मार्क्स की आपकी इंग्लिश यहाँ पे रहने वाली है। टोटल आप पे हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे होगा। तो उसका सिलेबस यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें तो यही पोस्ट थी एंड इसके सभी मैंने यहाँ पे सिलेबस आपको बता दी है एंड इसकी लास्ट डेट बता दी है, इसकी फ़ीस आपको बता दी, तो यहाँ से आप जो उसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप जी के बाय दिनेश पे मुझे डीएम कर सकते हैं या कमेंट में आप पूछ सकते हैं। ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you, good bye, take care.